असलाम वालेकुम बच्चों कैसे हैं आप लोग आज के इस लेक्चर में हम अपने जोमेट्री के लेक्चर को री स्टार्ट करने बारे हैं स्टुडेंट मैं आपको ये बात यार दिला कि हमारे जोमेट्री का जो लेक्चर हुआ था वो लास्ट लेक्चर ईद के पहले 25 जुलाई को हुआ था 25 जुलाई के बाद आज हम अपने जोमेटरी के लेक्शर को री स्टार्ट करने वाले हैं तो आपको यह याद होना या इस बात का पता होना बहुत जरूरी है कि आप किस चीज को पढ़ रहे थे लास्ट लेक्शर में और आज के लेक्शर में काफी दिनों का गया गया इसलिए स्टुडेंट मैं आपको अपने लास्ट वाले और प्रिवियस लेक्शर में हमने किन चीजों के बारे में स्टडी की है आईए उसे एक बार रिवाइज सर ले दे और उसके revision के बाद फिर हम आज 2.2 exercise को start करने से पहले जो properties का use होगा उन properties के बारे में हम यहाँ पर study करेंगे तो आएए देखते हैं कि आज के lecture को मैं किस हद तक आगे continue कर सकता हूँ कहने का मतलब यह है कि क्या मैं आज के lecture में सिर्फ property ही बता पाऊंगा या property cover करने के बाद मैं 2.2 exercise को start भी कर पाऊंगा तो देखते हैं टाइम पर depend करता है कि क्या यह दोगों चीज़े हो सकती है या सिर्फ आज के lecture में मैं आपको property बता सकता हूँ तो आएए सबसे पहले हम अपने 25 जुलाई का जो lecture आपको send हुआ था बहुत से student ने उसे देखा नहीं है इसलिए जो बच्चे इस lecture को देख रहे हैं प्लीज previous lecture के properties को समझ ले तब आपको आगे के lecture आसानी से समझ में आ जाने है तो student मैं आपको इस बात का याद दिला दू कि 25 जुलाई के जो lectures हुए थे उसमें हमने 2.1 exercise को complete किया था वहाँ हमने जो theorems पढ़े थे वो theorems क्या है मैं आपको बात पता देता हूँ और फिर आज के lecture में हम जो पढ़ने वाले हैं जैसार के आप इस वक्त बोर्ड पे लिखने है तेस्ट और पैरेडल दाइस तो इसको पढ़ने से पहले उस चीजों का पता होना जरूरी है जो हमने 2.1 वाले exercise में यूज किये थे तो आपको कुछ कुछ चीजे तो याद होंगे 2.1 exercise को complete करने के लिए हमने 5 तरह के angles के नाम पढ़े थे आपको याद होगा तो आप corresponding angle उसके बाद आपको याद होगा तो आपको याद होगा तो आपको ये भी पता होगा कि इंटीर एंगल होता था, alternate angle होता था, linear pair angle और vertically opposite angle इन 5 एंगल के बारे में हमने exercise number 2.1 में स्टड़ी किया था आए मैं हलका सी एक revision वहाँ करा देता हूँ कि ये 5 एंगल कैसे होते थे हमने जो 2.1 में स्टड़ी किया था, corresponding angle हो या alternate angle हो, interior angle हो इनके लिए क्या properties होती थी, आइए उसे देखते हैं, student ये जो board में लिखी हुई ही या ये जो diagram बना हुआ है इसे कुछ अत्ता का ignore करिए, और मैं जो आपको यहां revise करा दे जा रहा हूँ, उस पे देहां देजिए, समझ में आ रहा है तो हमारे जो पहले के lecture's हैं, उसे सुनिए, आपको आसानी से समझ में आ जाए फिर भी एक division के तौर पर यहां मैं आपको यह बता दूँ, कि हमने ये पढ़ा था, कि अगर मेरे पास दो line parallel हैं जैसे कि यहां पर example लेते हैं, line L और line M, अगर यह दो line parallel है और इनका एक transversal है, for example line P, line P क्या है इनका? Transversal, तो दो line parallel है और एक transversal के जरिए, बनने वाले corresponding angle होते थे, वो क्या होते थे? यादा रहा है, अगर line parallel है और transversal है, तो बनने वाले corresponding angle, यादा रहा है, और तीसरे angle के बारे में, अगर line parallel है और एक transversal है, तो बनने वाला जो alternate angle होता था, जैसा यहां और यहां पर, यह भी क्या होता था? यादा रहा है, और तीसरे angle के बारे में, अगर line parallel है और एक transversal है, तो बनने वाला जो interior angle होता था, English का alphabet C या UK जैसा, उनका total 180 degree होता था, यानि they are supplementary angle, यादा रहा है आपको? इन तीनों ही angles में, या इन तीनों ही therms में, मैंने एक condition यूश की जाओ, तो क्या condition है? अगर, अगर lines parallel है, तब ऐसा होगा, यानि के फिर एक पर सुनिये, अगर lines parallel है, तो corresponding angle जो होगा, वो बनने होगा, और अगर lines parallel है, तो जो interior angle बनता है, वो एक दूसरे को supplementary होता है, तो यहाँ condition क्या समझ में आई आपको? कि lines का parallel होना जरूरी है, अगर lines parallel नहीं है, तो corresponding angle बनेगा, लेकिन congruent नहीं होगा, अगर lines parallel नहीं होगा, और अगर lines parallel नहीं है, तो interior angle बनेगा, तो जरूर, लेकिन supplementary नहीं होगा. तो student, आपको यह condition समझ में आगई होगी, कि lines का parallel होना जरूरी है, इनके बिना हम 2.1 में use होने वाली property को, इस्तमाल नहीं कर सकते, तो यह हुआ उस lecture का revision, या उन properties या theorem का revision, आज हम यह पढ़ने वाले हैं, test for parallel lines, यारी इसका उल्टा, देखिए, पहले जो theorem समने पढ़े हैं, उसमें lines parallel होते थे, और angle बार में congruent होते थे, अगर lines parallel हैं, तो angle congruent होगा, आज हम उसका उल्टा पढ़ेंगी, मैं 2.2 अभी start नहीं कर रहा हूँ, एक बार जब आपको यह properties समझ में आ जाएंगी, उसके बार हम 2.2 start करेंगे, क्योंकि इन ही properties का use 2.2 के questions में किया रहा है, तो आईए, अब इसके revision के बार हम इस वाली properties को पढ़ते हैं, जिसका गाम देख रहे हैं आप लोग, test for parallel line, यानि के parallel lines को proof करने के लिए क्या-क्या test है, समझ में आया हम क्या पढ़ते हैं, फिर से सुनिए, parallel lines को proof करना है, पहले से parallel नहीं है, फर्क समझ में आया, 2.1 में जो properties यूज किये थे, उसमें lines पहले से parallel थे, लेकिन 2.2 में जो इन properties को हम यहां समझ रहे हैं, इसमें lines पहले से parallel नही ही हैं बलके हमको प्रूफ करना पड़ेगा तो आएए देखते हैं कि वो क्या प्रॉपटीज है समझ में आ रही है बात तो देखें इसको इस डाइकांग को आप भूल जाए और यह हैडिंग देखिए टेस्ट पॉर प्रॉडल लाइन्स तो ऐसे हमारे पास प्रॉडल है या अब आप बोलें जिस्ट यह तो वही नाम है जो हमने पहले पड़े थे बिल्कुल वही नाम है वहां पर जब मैंने नाम दिखा था तो मैंने ऐसे लिखा था इंटीडियर एंगल थेरा हूं या सिर्फ इंटीडियर एंगल उसमें टेस्ट का वर्ड यूज नहीं हुआ था फड़ समझ में आ रहा है जब हम टेस्ट यूज करेंगे तो इसका मीनिग अलग हो जाता है यानि कि यह जो टेस्ट है यह जित्ते भी आपको टेस्ट दिख रहे हैं यह टेस्ट कभ यूज करोगे जब हमको लाइन्स को पैरलल प्रूफ करना होगा समझ में आया और अगर लाइन्स पहले से पैरलल है तो उस टाइम पे हम कैस्ट यूज नहीं करते हैं उस टाइम पे हम इंटीरियर एंगल थेरम यूज करते हैं आर यह बात समझ गए आईए देख गया तो देखिए अब आपको यह समझना है कि हम दो लाइन्स को पैरलल कै पैसे प्रूफ कर सकते हैं तो उसके लिए मेरे पास इतने स्पञ्ट आया तीन स्वाइव सबसे मालना थे हैं से एंटीर एंगल थेश दुरा और थेंगल और आर तीस ला कर्सपौंडिक एंगल थेश अब इसको कैसे यूज करना है यह यह क्या कहते हैं उसे याँ समझते हैं सबसे कि जाते होंगे कि тебе रेंगल क्या चीज होती है'm पता हैरा सिंबल बनाते हैं जैसे कि आप इस वाले राइंगर प्राइज अगर इन दोनों को में प्रेस करूं उए इनल रहना शेय कूं बनाते हैं और अगर मैं इस एंगल नमबर 1 की डिगरी देता हूँ 80 डिगरी और एंगल नमबर 2 की डिगरी देता हूँ 100 तो 80 और 100 को प्लस करो और टोटल देखो कितना आएगा 180 आया ना 100 प्लस 80 फूटल कितना आगया 180 तो अगर बनने वाले इंटीडियर एंगल का टोटल सप्लिमेंट्री है 180 का मतलब क्या पता है था मेरे सप्लिमेंट्री तो अगर बनने वाले इंटीडियर एंगल का टोटल सप्लिमेंट्री यारे के वालेटी है तो ये दोनों लाइंज एल और एम क्या होगा पैनल होगा समझ रहा है बिलकुल उल तो लाइन्स क्या होगा बिल्कुल उल्टा आसान है सुने ना एक बार फिर सुनें इंटीर एंगल टेस्ट क्या कहता है कि अगर बनने वाले इंटीर एंगल सप्लेमेंट्री है तो यह जो लाइन्स है यह पैरिलल होगा आईए इस गाईग्राम में भी ऑप्सप करते हैं यहा हम दे रिटे हें इस एंगलको सेंटी वन और यहां हम दे रिंटे हैं सेंगल को कि और यह लुक्त हूं कि हुआं कि हैं सद्सेख सदेख़सगाना कि हुए कुऐ आप यहां pierwsि क्यू आर इस दिकर है उसके पाद जो 109 डिग्री का एंगल है उसका नाम होगा Q-R-C दिखा ना कैसे देखना है अंकल या उसको C-R-Q भी बोल सकते हैं तो एंगल Q-R-C ये दोरों कौन सा शेप बना रहें मिलके C के इसा बन रहा है ना तो इसको क्या बोलेंगे हम अब देखते हैं कि इन दोरों इंτικेर एंगल का टोटल कितना आता है तो A-Q-R का जो डिग्री है वह 71 है Q-R-C जो डिग्री है वो कितनी है 109 अब अगर हम इस दोरों को प्लस करें तो 109 और 71 टोटल कितना होता है प्लस करों क्या ये 2018 की आता है अगर यह 180C आया तो yes अगर इन दोनों एंगल का टोटल 180C हुआ supplementary हुआ तो हम यह कह सकते हैं कि yes, line L is parallel to line M समझ में आया therefore, line L is parallel to line M पास समझ में आई समझ में आई की नहीं आई मैं एक बाब फिर आपको पुल देता हूं अगर कोई भी interior angle बनता है और उन दोनों को जब आप प्लस करोगे प्लस करने पे टोटल कितना आना चाहिए 180C, 180C आया तो आप बोलोगे lines parallel है 180C नहीं आया, उससे कम रहा या उससे जादा रहा तो lines parallel नहीं होगे, इसी को हम बोलते है interior angle test उमिद करता हूं कि आपको interior angle test समझ में आ गया होगा जो 2.1 के बिल्कुल opposite है, ठीके तो यह रहाए interior angle test, अब आगे बढ़ते हैं दूसरा बाला start करते हैं, alternate angle test अब अगर हमें दो lines को parallel प्रूफ करना है मैं एक बर फिर रिपीड करतू, यह सारे test, किसके लिए यूज करना हूं हम लोग lines को parallel प्रूफ करने के लिए जो test लिए test for parallel lines, किसके लिए है यह parallel lines के लिए test, तो interior angle तो समझ में आ गया आपको, कि अगर बनने वाले interior angle का supplement लिए आता है, तो दोनों lines क्या रहेंगे, parallel रहेंगे समझ में आया, अब हम दूसरा वाला देख रहे है, alternate angle अब आप सब जाते कि alternate angle कैसे बनता है, English का alphabet Z के कैसा बनता है, तो अगर बनने वाले alternate angle का total अगर बनने वाले alternate angle का total नहीं करना है, बलकि हमको पता है कि alternate angle क्या होना चाहिए, congruent होना चाहिए सुने न, कि अगर बनने वाले alternate angle गॉंट है तो बला इस क्या रहेगा parallel रहेगा, देखो example देखो यहां को, चलिए ध्यां से देखो इस example में, माल लेते है कि यह जो angle है, इस तरफ का angle इसकी degree है, X और यहां पर इसका जो alternate angle बनेगा, ऐसा Z के जैसा इसकी degree भी कितनी है, X तो यह alternate angle जो है, यह दोनों जो alternate angle है यह दोनों congruent है या नहीं है होए ना congruent तो अगर मुझे इसी diagram ने यह दिया दिया है कि alternate angle का जो pair है वो congruent है तो मैं आसानी से इसका use करूँगा by alternate angle test और यह कहूँगा line L is parallel to line M समझ में आया alternate angle test बहुत simple सा है कि सर अगर बनने वाले alternate angle पहले से congruent है तो lines क्या रहेंगे, parallel रहेंगे simple अब आते हैं तीसरे वाले test की करफ corresponding angle test बिलकुर इसकी लिए सही है कि अगर बनने वाले corresponding angle पहले से congruent है तो lines क्या रहेगा, parallel रहे समझ में आ रहा होगा आप लोगों को बहुत आसान है अब इन तीनों test को एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ ताकि हम इनका use कर सके 2.2 exercise और जैसा कि मैंने पहले कहा था कि test को complete करने के बाद हम 2.2 exercise स्टार्ट करेंगे तो आए जल्दी से इनका revision कर लेते हैं बार बार चीज़ों को repeat करने से आप उन चीज़ों को इतने ध्यान से सुनते नहीं हो और मैंने अक्सर देखा हूँ बच्चों से पुछने भी पता चलता है कि वो lecture देखते भी तो इसने मैं से short में जल्दी से बता देता हूँ एक बार revision ज़रूरी है test for parallel lines यह वो test है जिनका हम use करेंगे आपको पता होना चाहिए हम क्या पढ़ने कल को आपके घर में या किसी ने भी आपसे पुछा कि आज के lecture में आपने क्या पढ़ा तो आपको बूलने आना चाहिए कि हमने test for parallel lines को study किया फिर दूसरा question यह होगा कि यह क्या होता है test for parallel lines क्या होता है तो आप उसे आसानी से बोल सकते हो यह वो test है जिनका use करके हम किसी भी दो line को parallel proof कर सकते है इसलिए इंका heading ही है test for the parallel lines किस line के लिए parallel lines के लिए तो अब इनके statement क्या है वो मैंने आपको बताया कि अगर बनने वाले interior angle supplementary है तो lines क्या रहेंगे parallel रहेंगे पहले से होना चाहिए interior angle अगर कहीं बना हुआ है जैसे यहां बना हुआ है अग इन दोनों का total 100 C आया अगर बनने वाला interior angle पहले से supplementary है तो lines parallel होगा इसका यूज़ कि हमेंने by interior angle test उसी तूसरा वाला alternate angle test अगर बनने वाला alternate angle जैसा यह दोनों angle ता जो pair है वह एक्डूस्टियक को अगर पॉम्ण्ट है तो lines क्या रहेंगा पैरलल रहेंगा तो जहां सा सुनिए अगर बनने वाला alternate angle पहले से पंपनेंट है तो दोनों lines क्या होगे parallel होगे उसके बाद जो तीसरा वाला है corresponding angle test इसमें भी वही है कि सर अगर बनने वाले corresponding angle पहले से confident हैं तो lines क्या होगा? Paragal होगा? आएए यहां देख लेते हैं, corresponding angle में चैसे यहां पर वैसे तो बहुत से जोड़ी बनती है, लेकिन एक जोड़ी का नाम देखते हैं, B, Q, R, इस तरफ और आएगे हैं, देख रहाँ आप लोगो, angle B, Q, R, यहां का angle corresponding बनाएगा किसके साथ? D, R, S के साथ, इज़र पे, देखा? तो अगर यह दोनों angle concurrent है, मान लेते हैं, कि यह दोनों concurrent हैं, यानि इसके degree y है, तो इसके degree भी y है, तो अगर यह दोनों angle concurrent हैं, और दिखने में वो कैसे दिख रहे हैं, यह corresponding angle दिख रहे हैं, division और सारी चीज़े जो आज के lecture में 2.2 के लिए ज़रूरी है, वो मैं आपको समझा चुका हूँ, और उम्मिद करूँ कि आपको समझ में आगे हो, ठीक है, थोड़ा बहुत अगर doubt है, तो वीडियो को पीछे करिए, repeat करके वीडियो को देखिए, आपको आसनी से समझ में आ exercise number 2.2 का first वाला question, आइए बोट पे देखते हैं, exercise number 2.2, main question number 1, यह उसका diagram है, आइए देखते हैं कि वो हमें क्या पूछता है, या इस question में हमें क्या solve करना है, question रीट करते हैं, y is equal to 108 degree, जैसा कि आप यहाँ diagram में देख रहे हैं, angle y यहाँ पे टिखा हुआ है, कितना degree है, 108 degree, x is equal to 71, यहाँ पर x लिखा हुआ है, और इसकी degree कितनी देख है, 71 degree, यह दो information के बाद, वो आप से बोलता है, are the lines m and n, parallel, यानि वो आप से question पूछ रहा है, कि क्या line m और line n, यह दो horizontal line, parallel हैं, और आगे word लिखा है, justify, justify, justify का मतलब reason देना, justification करना, कि अगर वो parallel है, तो क्यों है, और अगर वो parallel नहीं है, तो क्यों नहीं है, आर यह बाद समझ में, क्या आपको question समझ में आया, यह ज़र्दी से एक बार फिर से देखते हैं, angle y is equal to 108, angle x is equal to 71 degree, और वो आप से पूछ रहा है, are the lines m and n, parallel, क्या line m औ parallel है, यह आप से वो question पूछ रहा है, साथी साथ, उसमें justification करनी के लिए कहा है, इसका मतलब आपको पूरी तरीके से समझाना होगा, कि वो parallel है, तो क्यों है, और अगर वो parallel नहीं है, तो क्यों नहीं है, तो उमीद करता हूं कि question तो आपको आसनी से समझ में आ गया होगा, किया जाएगा, ठीक है, आईए देख, तो स्टुडेंट, अगर मैं बहुर से रिबूज जाइगां को, तो मेले पास X और Y, ट्रांसफोर्सर के एक साइड में है, और मैं अगर देखता हूं, तो मुझे यह कुछ इस तरह से बनते हुए दिखता है, यानि ऐसा शेक, जहां जहां पर X दिखा हुआ है, वो 71 डिग्री का है, और जहां पर Y दिखा हुआ है, वो है 108 डिग्री का, समझ के आया, तो इन दोनों डिग्री को अगर मैं ब्लस करूं, या मैं ध्यान से लेखूं, तो यह मुझे किस तरह क्या एंगल दिख रहा है, यह दोनों भी मुझे समझ में आ रहा है, तो हमें डाइग्राम को समझना होता है, कि डाइग्राम में एक्शल में कौन सा टेस्ट यूज होने वाला है, अगर यह दोनों एंगल मिलकर के क्या बना रहे हैं, इंटीर एंगल का शेप बना रहे हैं, तो हम इंटीर एंगल टेस्ट यूज करेंगे, अगर मुझे यह alternate angle बनाता तो हम alternate angle टेस्ट का यूज करते और अगर वो corresponding का बनाएगा तो उस टाइम पे हम corresponding angle टेस्ट यूज करेंगे तो फिलहाल हमारे question number 1 में जो shape मुझे दिख रहा है इन दोनों angle का वो interior angle की जैसा है अब सोचते हैं कि interior angle टेस्ट हमें क्या कहता था अभी अभी जो मैंने आपको बताया है क्या कहता है interior angle कि अगर बनने वाले मैं आपको हिंदी में बता रहा हूं आसानी से कि बनने वाले जो interior angle से है इनका total अगर 180 आता है तो यह दोनों horizontal lines parallel होंगे तो आपको ऐसी समझने आ गया होगा क्या यह interior angle बन रहें यह सर्थ दोनों भी lines के अंदर है इसका मतलब interior angle होंगे फिर यह देते हैं कि इनका total 180 है यह supplementary है या नहीं है तो जब मैं इन दोनों को औरली प्रस करता हूं तो मेरे इसाब से यह दोनों 180 नहीं आते तो जब यह 180 नहीं आएगा तो आपको लगत है अब आते हैं इस वड़े जस्टिफिकेशन तो क्या reason निखेंगे कि क्यों parallel नहीं है तो interior angle test क्या कह रहा था कि अगर supplementary होगा तब lines parallel होगे तो यहां तो supplementary है नहीं इसलिए हम लिखेंगे by interior angle test line M is not parallel to line N और क्या reason दिया by interior angle test war test use किया तो पता चला कि इन दोनों का total supplementary नहीं है इसलिए line parallel नहीं तो यह आपका justification अब यह सारा question मैंने आपको orally समझाए आए इसका presentation मैं फिर आपको याद दिला दू कि presentation थो सबसे important है आपको orally समझ में आ गया आपके दिमाग में है लेकिन जब तक आप paper पे present नहीं करोगे आपको marks तो मिरेंगे नहीं तो आइए presentation यह रहाए question mode diagram और इसको जब solve पर स्टार्ट करोगे तो आप यहां लिखोगे solution solution लिखने के बाद सबसे पहले जो information है देखते हैं यहां पर angle x is equal to 71 degree है इसको मैं आपके लिए दे देता हूँ equation number 1 जो information आप देख रहे हैं उसको मैं यहां पर क्या देदिया दिक्तर के equation number 1 नीचे बाद लाइन में आजाए यह दूसरा angle कौन सा है angle y कितना डीपर दिखा हुआ है वो 1 0 8 समझ गया है इसके लिए मैंने देता हूँ equation number 2 यह मेरा सबसे पहला सबसे दोनों की information दिखा दोनों को प्रस करके चेक करें अगर वनेटी आया तो लाइस पैरलल है और अगर वनेटी नहीं आया तो लाइस पैरलल नहीं होंगे तो अब यह तो मैं और नहीं पोड़ा हूँ है यहां लिखेंगे देखिए इसके नीचे थर्ड वाली लाइट में लिखेंगे adding equation number 1 and equation number 2 अब इन दोनों equation को क्या करना है add करना है यहां में देखता हूँ angle x plus angle y इन दोनों कर add किया तो क्या मिखता है अब यहां में data answer नहीं रिखाओ ध्यांसर देखिए presentation angle x plus angle y इसके नीचे इसकी value पूट नहीं कर लो इन दोनों की values सामने लोट कर लो है न तो angle x की value किती है बोलो तो angle x इस उपर टो कितना रिखाओ मैंने 70 यह हो गई angle x की value बीच में कौन से sign है प्लस की sign है एंगल y की value किती है 101 प्लस किया छेट करने पर पता चला कि 101 प्लस 71 आंसर कितना आता है 179 तो क्या यह 180 है सर एक डिगरी कम हो गया एक डिगरी कम होने का मतलब यह supplementary नहीं हुआ और अगर angle supplementary नहीं है तो lines parallel नहीं होता तो यहां से मुझे समझ में आ रहा है कि यह दोनों line m और line n parallel नहीं है अब उसे हमें यहां पर link करके बताना होगा तो आई यह देखते हैं कि presentation कैसे होगा ठीक है और यह देखते हैं यहां लिखेंगे since angle x and angle y यह वाला angle x और angle y यह दोनों मिलकर के कौन सा angle form कर रहे हैं इंगल x और angle y forms कौन सा angle इंटीडियर एंगल सही लिखा हो ना मेरे हाँ या नहीं ऐंगल x और एंगल y कौन सा इंट गपर रहे हैं तो ribs इंटीडियर एंगल साओश कौरि केंटी तो दूंक आइनगल पॉरकैं घर्य कई एंटीडिल एंगल लेंकिन बेहारा tougher speaking of not क्या वह सप्लेमि犬्ट की है एकष़शा सी है या नहीं है लेकिन जब मैंने उनको चेक किया प्लस करके तो वो सब्लिमेंटली नहीं है तो नीचे लिखेंगे But They Are Not Supplementally समझ में आया statement पहले तो मैंने ये बताया कि Angle X और Y क्या हैं इंटीर इंकल फॉर्म करने But they are not Supplementary, उन दोरों को प्लस करके चेक किया तो उनका टोटल 180C नहीं आया इसलिए वो Supplementary नहीं होंगे तो अब इनको देखते हुए ये बार पता जल्दी है कि अगर वो Supplementary नहीं है तो by कॉन सा टेस्ट इंटीर इंकल टेस्ट यूज करूँगा और वो क्या कहता है कि अगर वो Supplementary होते तो लाइन्स पैरलल होते लेकिन यहां Supplementary नहीं है तो लिकूंगा बाइ इंटीर इंगल टेस्ट लाइन्स आर नॉट पैरलल समझ में आया ना उसी का statement यूज कर रहा हूं वो क्या कह रहा था कि अगर Supplementary है तो लाइन्स पैर अगल होगा पर अगर Supplementary नहीं है तो लाइन्स पैर अगल नहीं होगा तो हमने यहां चेक किए दोना एंगल को प्लस किए तो ले कितना है 179 वो मैंने इसके नीचे बढाया निकर कि एंगल एक्सार वाइन्स पार्म कर रहें इंटीर एंगल लेकिन चेक किया तो बढ़ दे आ नोट Supplementary Supplementary नहीं है तो कौन सा टेस्ट यूज कर रहा हूं तो देरफोर ली थेंग ए बाई उस टेस्ट का नाम लिगना जरूरी है क्यां से इसी डिमार्ट से लेंगे आपको बाई इंटीर एंगल टेस्ट यहां दीचे लाइन कौन से लाइन है M is not parallel to line M यह आपका final answer समझा है ना यह रहा आपका पूरा प्रेजेंटेशन तो इतना सी सिंपल सा यह question था आई एक बार इसे पड़ा पर repeat कर देते हैं सबसे पहले आप सब जानते हैं कि information है x is equal to 71 y is equal to 108 और check करना है कि यह दोनों line M और M यह दोनों horizontal lines parallel है या नहीं है तो मैंने क्या किया इन दोनों को equation दे लिया फिर दोनों equation को add दे लिया x plus y दोनों की value को put किया total कितना आया फिर मैंने check कि कि सब x और y तो क्या form कर रहें interior angle form कर रहें है ना लेकिन interior angle supplementary है क्या अगर वो supplementary होते तो lines parallel होती है और अगर वो supplementary नहीं है तो lines parallel नहीं है ऐसा पौन कहता है ऐसा कहता है interior angle test तो देखो यहां लिखाओ but they are not supplementary तो interior angle test के हिसाब से दोनों line parallel नहीं है and is not parallel to n simple तो आपका justification यह जो है ना यह presentation यह आपका हो गया justification reason के साथ इसी पर आपको complete marks मिलें ठीक है इस question को आपको अभी कर देजिए question number one complete आईए इसके बाद देखते है main question number two तो student main question number one के बाद board पे आपके सामने exercise number 2.2 का second question आप देख सकते हैं और यह उसका diagram आईए question देखते हैं और जड़ी से इसे solve करते हैं बहुत ही simple है आपको पहला question समझ में आ गया होगा वैसा ही कुछ मिलता है जोता हमारा second question है जिसमें क्या कहा गया है if angle A is confident to angle B यह हमारी information कि angle A और angle B क्या है confident अब आप अगर diagram देख रहे होंगे तो आपको angle A और angle B इस तरफ दिखरा होगा angle A उपर की तरफ है और यहाँ नीचे की तरफ angle B है आगे दिखा है proof that line L is parallel to line M यह तो word है proof that, proof that का मतलब साबित करके बताओ, proof करके बताओ कि line L और line M parallel है समझ में आ रहा है उसमें पूछा नहीं है कि नहीं बलकि हमको यह proof करके बताना है देखे सवाल तोड़ा सी अलग है इसके पहले यह पूछा था कि parallel है या नहीं फर्स्ट वाले कोशन इस वाले कोशन में क्या पूला है कि एंगल A इस पॉपर की तरफ बना हुआ है यह वाला एंगल एंगल B जो इस तरफ बना हुआ है इसको क्या है पॉपरेंट है ठीक है फिर इसके बात बोलता है तो इस बार हमको प्रूफ करके बता रहा है तो आईए प्रूफ करने के लिए देखते हैं कि कौन से टेस्ट का यूज होगा है वही तीम टेस्ट, कर्रस्पॉंडिंग एंगल टेस्ट, इंटीर एंगल जो अमने फर्स्ट वाले कोशन में यूज़ के थे और अल्टने डीम लकाई पर क्या उज़ंगा और ये समझने के कोशिश करते हैं तो चयसा कि मैं बताया था कि हम लोग डाईंगांग में यह ने की कोशिश करते हैं कि यहोंगे दोनों एगल कौन इसे शेप में हैं तो अगर मैं ए ऐसके चार्बाध अबना रहे तो इसमें तो तीन ऊंत तो इस question को solve करने के लिए हम एक काम करेंगे जैसा कि हमने 2.1 में भी कुछ questions के अंदर अपनी मर्जी से कुछ angles लिए थे angles बने हुए हैं सिर्क उसके नाम दे लिए जैसा कि यहां पर इस angle का नाम क्या है A इस तरह उसका नाम क्या लिखा हुआ है B हम इस angle A के opposite में एक angle लेंगे C देखा आपको angle A के opposite में एक angle क्या लिया है C लिया है अब इसका हाइदा क्या हो तो आइए मैं इसे आपको और ली समझाता हूँ उसके बार present करते हैं देखिए ध्यान से देखिए अब आप एंगल A और एंगल C को अगर देख रहे होंगे तो एंगल A और एंगल C कैसे दिख रहे हैं हमारे 2.1 में जो 5 एंगल पढ़ाया था उसमें से एक एंगल देख रहा होगा English का Alphabet X के जैसा हाँ नाम बोलिए जोड से बोलिए आवाजारी है क्या वो वर्टिकली अपोजिट एंगल और आपको यह भी बता होगा कि वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं कॉंग्रेंट होते हैं तो यहां मैंने जब मैंने यह कंसिडर कर लिया कि जैसा कि इस डाइग्राम में एंगल C को मैंने कंसिडर कर लिया हूँ कंसिडर एंगल C एक तो एंगल C को कंसिडर करने के बाद मैंने यह दोलों का रिलेशन दिखा A और C का और उनको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, वर्टिकली अपोजिट एंगल कॉंधेंट होता है, ठीक है ना, तो एंगल यह कॉंधेंट हो जाएगा, एंगल C को, फिर उसके बार, सेकेंड टाइम पर मैं यह देखूंगा, एंगल C और एंगल B, ज़र भ्यां से देखो, आप बच्चों समझ ही गए होंगे, कौन से टाइक का एंगल है, बोलो बोलो रहा है, कौन से टाइक का एंगल है, एंगल C और एंगल B, इक करस्फांडिंग यह बन रहा है, सही ना, उसके बाद अगर मैं फर्स्ट और एक्वेशिन देखो, एंगल A और एंगल B, वो पहले आप यहां देखें एंगल C और एंगल B यह पहले से नहीं है इसको मैं पूर्ट करके रिखाऊ और हमारा टेस्ट क्या कहता है कि यह कर्सपॉंडिंग अगर कॉंडेंट है तो लाइस क्या हो जाएगा पैर अगल हो जाएगा समझ में आ रहा है तेस्ट क्या है अपना आप तक प्रूफ नहीं हुआ इसे मैं प्रूफ करके दिखाऊगा और अगर मैंने प्रूफ कर दिया कि एंगल C और एंगल B यह दोने अंगल बॉल्मिंट है तो आप क्या बोलोगे सब करस्पॉंडिंग अंगल अगर कॉंडेंट होता है प्रोटेस्ट के इसाफ से दोनों समझ गया है मैंने क्या बुला कि जब हमको किसी चीज़ को प्रूफ करना होता है यानि साबित करके बना तो यहां पर सब्सक्राइशन नहीं पढ़के प्रूफ लिखते हैं येवल वगरा भी लिखते हैं लेकिन खिडाल में सब शॉट फॉर्म में प्रूफ लिखते हैं त चुके वो एंगल C पहरे से आपके पॉशन में नहीं था मैंने कंस्यीडर किया यहां लिखें उस चीज़ को पता है कैसे कंसीडर एंगल C एज शों इं यानिके एंगल C को उस तरह से consider करो जैसे कि मैंने diagram में दिखाया है ठीक है चलो consider कर लिए अब आते हैं presentation पे इसके बाद का statement क्या होगा तो अगर मैं गौर से देखू तो एंगल A और एंगल B यह जो दिख रहा है ना यह तो पहले से question में है तो मैं इसको लिखाया, since angle A component है इसको angle B यह आपका equation number 1 कहां से आया reason कि angle A और angle B कैसे component है तो आप गोलोगे सार वो तो given है तो आगे क्या लिख होगे ब्रैक्टेट में given लिखाया पहले भी मैंने आपको बताया हूं कि geometry के अंदर reason लिखना ज़रूरी होता है तो यहां पर मैंने angle A और angle B component है नहां से आया give उसको मैंने equation number 1 बंग दे दिया अब इसके नीशे वाले राइन में angle A ये छोड़ दो एक प्रेशन और लिखे छोड़ दो और उसके नीशे वाले राइन अंगल A component होगा किस को? angle C को यहां से आप angle A component होगा किस को? angle C को ज़रा आप यहां से लिखो उस angle को क्यों पांगेंट होगा सोचे दूँ बताया मैं यह ओडल में एंगल C यह आपको क्या हो जाएगा इक्वेशन नमबर 2 यह चीज कैसे पांगेंट हुआ वो रीजन मैंने आपसे पूछा जब ओड़ समझा रहा था तो मैंने का था कि वो पांच एंगल में से जो इंग्लिश का अल्फिबिट क्या बनाता है एक्सके जैसा बनाता है उसको क्या केते हैं आप बोलो जोर से वर्टिकली अपूजिट एंगल शॉट फरम में भी ओ ए समझ वहाए कि कैसे और एंगल A इंगल एंगल C को 2nd equation में मैंने यह प्रूफ किया कि angle A एंगल C को vertical opposite angle से अब इन दोड़ equation को आप compare करो compare करो आपका answer आपनी वाल है किये कुछ से देखो न equation number 1 में यही angle A एंगल B को equation number 2 में वही angle A एंगल C को मैंने आपको पहले भी सिखाया कि अगर किसी दो equation का left hand side समझता है не left hand side? जो E οι इकवेसिंक शॉफ उस तदफ है उस तरफ है left hand की तरफ है जो left hand side होगा और जो right hand की तरफ है उस पो right hand side DH Hell गोलेगे तो डोक्यू和 equation का left hand side equal है जोक्यू основ डोक्यू equation-क right hand side भी equal होगा सब्यूक्यूरा na? देखो equation number 1 का left hand side कया है? इक्वेशन नुमरर टु का लेफ्नेंँ साइड क्या है एंगल दोनुन एक्वेशन का लेफ्नेंँ साइड सेम हो. तो दोनुन एक्वेशन पर लाइक्वेशनर राप्नपर य встрет Metis ओर एक्वेशन अंभर है जेमपी सिद्डौन हो साथे से में कहल साहं हो from equation number 1 and equation number 2 जो तुम्हों सेम है इस पहटा को जो बच गया वोली को angle B congruent है किसको angle C को समझने आया angle B B किसको congruent होगा angle C को और यह आपका answer है यहां से देखो angle B किसको congruent होगा angle C को यहां पे देखो angle B और angle C congruent होगा इसको congruent होगा अब यह पहले से congruent नहीं था इसको मैंने प्रूफ करके दिखाया from 1 & 2 दिखाया था कि यह जो बनने वाला angle B और C है वो congruent है अच्छा यह कैसे दिखता है कौन से shape का angle दिख रहा है F का मतलब क्या बता रहा था मैंने corresponding angle तो यह corresponding angle है कौन से दो B और C यह दोनों corresponding angle बना रहे बनने वाला corresponding angle अगर concurrent है पहले से तो lines क्या होगा क्या अगल होगा हो गया ना proof कौन सा test यूज कि हमने corresponding angle test तो देखें कैसे लिखेंगे लिखे का जो line है कैसे लिखेंगे यह लिखेंगे since angle B and angle C forms corresponding angle क्या form करते हैं ओलो angle B और angle C forms corresponding कर रहे हैं यह तो आपको दिखी रहा होगा angle B और angle C F के जैसे बना रहे हैं तो corresponding angle form करने हैं अब corresponding angle अगर form out है और साथी साथ यहार congruent है ना congruent तो अगर corresponding angle congruent तो बोलो lines parallel समझ में आया किसने कहा है यह बात मैंने कहा नहीं भही यह हमारा test है कौन सा test है corresponding angle test वो यह कहता है कि अगर corresponding angle पहले से congruent है तो lines क्या हो जाएगी parallel हो जाएगी तो angle B और C forms corresponding angle और साथी साथ कौनल भी है ना यहां पे देख रहा है तो हम नीचे क्या देखेंगे angle B and angle C forms corresponding angle and they are congruent angle B and angle C forms corresponding angle and they are congruent है ना congruent तो अगर वो congruent है and they are congruent अगर वो congruent है और corresponding है तो by कौन सा test बोलो test का लिखना जरूरी है उसका राम लिखना जरूरी है तो marks को मिलेगा कौन सा test by हाँ हाँ आ रही है बोलो जोर से by corresponding angle test क्या जहता है कि corresponding angle content है तो बन्ने वाले जो lines होती है प्रैकल कौन सी line है यह वाले line और यह वाली line तो इस वाली line का नाम L और इस वाली line का नाम M therefore line L is parallel to line M और यह रहा था जो चीज उसने मुझे प्रूफ करने बोला था ना हो गया दिखा रहे है ने दिखा मुझे बोला था प्रूफ करके बताओ कि line L किस प्रैकल है line N को प्रूफ किया ना मैंने समझ गया या question तो यह आपका main question number 2 exercise number 2.2 का तो student आज के इस lecture में मैंने आपको सबसे पहले revise कराया 2.1 के 5 angles के बारे में कि वो क्या होते है फिर आज इस exercise को शुरू करने से पहले हमने 3 तरह के test पढ़े क्या नाम उनका test for parallel lines है ना खाली हरका से revision करा रहा हूं वो test किसके लिए use होते है lines को parallel prove करने के लिए यानि हमारे पास उनके statement के हिसाब से condition है तो हम lines को parallel prove कर सकते हैं यानि मैं यह कहना चाहाँ कि अगर corresponding angle पहले से concrete तो lines parallel alternate angle पहले से concrete lines parallel interior angle पहले से supplementary है lines parallel यह हो हमारे test है उसी के ऊपर आज हमने आज के लेक्षर को मैं यही फिनिश कर रहा हूँ हम अपने कल के lecture में मिलेगी नए question के साथ तब तक के लिए आप इसे practice करिए आच्छे से practice करके साफ photo लेकर आप परसर पे send करिए मैं उसे शाम में चेक करता हूँ ठीक है जरूर देखिए ताके जितनी महनत हम कर रहे हैं उतनी ही महनत आपको भी करनी है आपको इसके practice करोगे तो यह आएगा सिर्फ देख करके movies की तरह देख लिए और छोड़ दिए उसको और भगा-भगा की देख लेए में से कुछ सीखो के निया सीखना है तो ध्यान से देखिए और इसके बाद उसको practice भी करें तो student इन ही बातों के साथ मैं आज के इस lecture को यहीं पे finish कर दो मिलते हैं कल के lecture में असलाम